दोस्तों, क्या आपके पास भी चार से पाँच कॉल्स आती हैं डेली की बैंक से, H D F C bank से? क्या आप लोन ले लो या कोई सा भी बैंक, हम पी एन बी बैंक से बात कर रहे हैं या हम एक्सिस बैंक से बात कर रहे हैं, बहुत सारी कॉल्स ऐसी दिन भर में आती रहती हैं। आप सोचते हो यार मैंने तो कहीं अपना नंबर दिया ही नहीं, जो इतनी सारी कॉल्स आती हैं। या आपके पास बहुत सारी मेल्स आती हैं इस तरह की कि आप दस लाख रुपए जीत चुके हैं या आपके बैंक में इतना क्रेडिट करा चुके हैं। आप मतलब ये सोचते हो कि यार हमारे पास इतनी सारी मेल्स कहाँ से आती हैं, इतनी सारी कॉल्स कहाँ से आती है। तो आप क्या मिस्टेक करते हो भाई साहब, वो सुन लीजिए। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ सीधा अपने लैपटॉप के डिस्प्ले पर और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ भाई आप क्या गलती करते हो। जब आप एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करते हो, इंस्टॉल करने के बाद कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन वो आपसे मांगता है, जैसा आपका फ़ोन नंबर, आपका नाम, आपकी जीमेल, और फिर उसके बाद आपके पास एक O T P, O T P आता है। वो ओ टी पी जैसे आप उसके अंदर एंटर करते हो तो इसका मतलब आप वो अकाउंट क्रिएट कर चुके हो, चाहे स्विगी हो, चाहे जोमेटो हो, या चाहे ऊबर हो या ओला हो, कोई भी एप्लीकेशन जब आप इंस्टॉल करते हो तो ये सारी फॉर्मेलिटीज़ आपको पूरी करनी पड़ती हैं, ठीक है। जब आप ये सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर देते हैं तो इस तरह जैसे हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन आप हमने वहाँ पर फील कर दी, तो भाई वो क्या करते हैं, ये सारी की सारी कंपनीज़ क्या करती हैं, ये जो डाटा होता है हमारा इसको सेल कर देती हैं। और कंपनीज़ भी जो बड़ी-बड़ी कंपनीज़ हैं उनको जो लोन प्रोवाइड करवाती हैं उनको हमारा डाटा सेल कर देते हैं। तो वो लोग फिर हम पे मतलब लिस्ट निकालते हैं हमारी अलग-अलग कैटेगरीज़ की। बैंक वालों को ये जिनके टारगेट्स होते हैं कि भाई आपको इतना लोन देना ही देना है या इतने कस्टमर्स आपको एक महीने में लाने ही लाने हैं, ये वहाँ पर हमारे डाटा को प्रोवाइड करवाते हैं। वो लोग हमें फिर दिन भर में चार से पाँच कॉल करते हैं। फिर वो हमें कॉल करके बताते हैं कि आ, उनके पास, क्योंकि हमारी कम सारी की सारी डिटेल होती है। जैसा मैं, मेरे पास सुबह सुबह आज कॉल आई है कि हेलो सर, मैं आप मेरी बात मोहम्मद Aalim से हो रही है। मैंने कहा यस सर, आप लोन की रिक्वायरमेंट है आपको? मैंने कहा नहीं, मेरे को तो कोई लोन की रिक्वायरमेंट, मतलब नाम इस तरह से लेते हैं जैसे लोग पहले से ही जानते हों। अब भाई पहले से तो जानेंगे ही ना, क्योंकि हमारा डाटा वहाँ पर चला गया, वहाँ पर हमारा फ़ोन नंबर चला गया, वहाँ पर नाम चला गया, हमारी जीमेल चली गई, ये सारी हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन हमारी वहाँ पर चली गई। तो इसलिए वो हमें डेली कॉल करके परेशान करते हैं। परेशान उनका तो काम है, लेकिन हम तो परेशान हो जाते हैं ना। यहाँ पर आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं भाई स्विगी से मेरे पास एक here we are inviting to be a late night buddies. तो आप यहाँ पर इन पर जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप नीचे सेकंड वाले देख, देख सकते हैं H D F C agro health के नाम से है। यहाँ पर पेमेंट स्टेटस के नाम से आपको आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं इसको खोल के दिखाता हूँ। Fund amount of rupees four nine five double zero can be credit your successfully in your account. देख सकते हैं भाई आप क्या लिखा हुआ है ना, मतलब क्लियरली लिख रहे हैं कि हाँ भाई इतना अमाउंट आप, इतना अमाउंट आपके बैंक में हम ट्रांसफ़र कर चुके हैं सक्सेसफुली। मतलब मेल्स हमारे को डालते हैं कि आप इतना क्रेडिट कर चुके हो, ये नोटिफिकेशंस हैं भाई, इन सब चीज़ों पे आप गौर मत दिया करो। तो भाई अगर आप यूट्यूब पर वर्क कर रहे हो, अगर आप एक यूट्यूबर हो और अगर आपके पास एक ऑफिशियल मेल है और आप ऑफिशियल मेल को ही इसके अंदर यूज़ कर देते हो जोमेटो में या फ्लिपकार्ट में या अमेज़न में या ऊबर में या ओला में, तो भाई आप बहुत बड़ी मिस्टेक कर देते हो, क्योंकि वहाँ पर हमारा डाटा लीक हो जाता है और कहीं ना कहीं हमारा Channel hack होने के चांसेस रहते हैं, कहीं ना कहीं हमारा डाटा लीक होने के चांसेस रहते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप यूट्यूबर हो और आप यूट्यूब पर वर्क कर रहे हो तो भाई आपकी एक ऑफिशियल मेल अलग होनी चाहिए, और जो आप एक बेसिक इनके लिए यूज़ करते हो, जो भी आप सोशल मीडिया पे जो भी आप इन एप्लीकेशंस को यूज़ करते हैं और उसके अंदर जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है उनको यूज़ करने के लिए एक अलग जीमेल आपकी होनी चाहिए। भाई हमसे मुझसे भी गलती हो गई थी, लेकिन अब मैं बिल्कुल जब भी अभी कोई एप्लीकेशंस डाउनलोड करता हूँ और वहाँ पर जीमेल मांगते हैं तो वहाँ पर बिल्कुल एक नई जीमेल मैं देता हूँ, मतलब जो मैंने उसी के काम के लिए रखी हुई है, क्योंकि नहीं तो ये भाई हमारे पास इतने कॉल्स आते हैं, इतने मेल्स आते हैं, इतने एसएमएस आते हैं कि भाई आपकी ड्यू डेट ये है, आप पेमेंट जमा कर दो, आपकी लास्ट किस्त ये है, 5 तारीख है, मतलब ऑटोमेटिकली इतने सारे अनवांटेड मैसेजेस आते हैं। तो भाई उनसे कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है। हम किसी गलत लिंक पर क्लिक कर दें तो भाई हम गलत जगह लैंड हो जाते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे अकाउंट्स के डिटेल जाने की चांसेस रहते हैं। मतलब हमारा, मेरे को ऐसा लगता है अगर हम ये मिस्टेक आगे भी करते गए तो भाई हमारे अकाउंट को हैक होने में इतना समय नहीं लगेगा, हमारे जो बैंक डिटेल है उसको लीक होने में इतना समय लग, नहीं लगेगा। तो भाई मैं रिक्वेस्ट करूँगा आपसे कि भाई आप अगर जो ऐसी मिस्टेक कर रहे हो तो भाई मत करना। तो दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर वर्क कर रहे हो तो भाई ये मिस्टेक मत करना, क्योंकि इन मिस्टेक से काफ़ी लोगों का नुकसान हो चुका है। वो गलत लिंक पर क्लिक कर देते हैं तो गलत जगह मतलब उनके चैनल्स हैक हो जाते हैं, उनके अकाउंट्स की डिटेल्स छीन ली जाती है, उनके बैंकों से अमाउंट को डेबिट कर दिया जाता है। तो भाई इन चीज़ों से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो भाई इन सब चीज़ों से बचो। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो की जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई वो अच्छी लगी होगी। दोस्तों हमारा मकसद ये है कि भाई आप लोग कुछ सीखें इन सब चीज़ों से, मतलब आप, मैं ये नहीं कहूँगा कि भाई आप मेरी चैनल से सीखो, आप कहीं से भी सीखो, लेकिन आप लेकिन इन, इन सब चीज़ों की आपके पास नॉलेज होनी चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.